नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nuskha TV में। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि क्या है चमकी बुखार या एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम और इसके शुरुआती लक्षण और खतरे के विषय में जानकारी देंगे। जी हाँ दोस्तों, बिहार में पिछले दो सप्ताह में सरकारी आंकड़ों के मुताबिक लगभग 107 बच्चों की मौत हो चुकी है। इस मौत की वजह चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस को बताया जा रहा है। दोस्तों, एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम को कुछ लोग दिमागी बुखार, जापानी बुखार, चमकी बुखार आदि के नाम से भी जानते हैं। ज़्यादातर गर्मी और उमस के मौसम में फैलने वाली इस बीमारी ने बिहार में मेडिकल इमरजेंसी जैसे हालात ला दिए हैं। मरने वाले ज़्यादातर बच्चे एक से दस साल की उम्र के हैं। इन सभी बच्चों में लगभग एक जैसे ही लक्षण देखने को मिले हैं। दोस्तों, बुखार आने के बाद अचानक इनके ब्लड शुगर कम हुए और इसी कारण इनकी मौत हो गई। तो आइए आपको बताते हैं कि क्या है ये एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम या चमकी बुखार और क्या है इसके लक्षण और कारण। आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं क्या है चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम। जी हाँ, इंसेफ्लाइटिस मस्तिष्क से जुड़ी समस्या है। हमारे मस्तिष्क में लाखों कोशिकाएं और तंत्रिकाएं होती हैं जिनके सहारे शरीर के अंग काम करते हैं। जब इन कोशिकाओं में सूजन आ जाती है तो इसे ही एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम कहते हैं। ये एक संक्रामक बीमारी है। इस बीमारी के वायरस जब शरीर में पहुंचते हैं और खून में शामिल होते हैं तो इसका प्रजनन शुरू हो जाता है और धीरे-धीरे ये अपनी संख्या बढ़ाने लगते हैं। खून के साथ बहकर ये वायरस मस्तिष्क तक पहुंच जाते हैं। मस्तिष्क में पहुंचने पर ये वायरस कोशिकाओं में सूजन का कारण बनते हैं और शरीर के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ख़राब कर देते हैं। दोस्तों, तुरंत इलाज है इसका बहुत ज़रूरी। जी हाँ, इंसेफ्लाइटिस एक गंभीर और ख़तरनाक बीमारी है जिसमें तुरंत इलाज की ज़रूरत होती है। अगर देर की जाए तो व्यक्ति की जान जाने का खतरा बढ़ जाता है। बिहार में एक्यूट इंसेफ्लाइटिस के कारण पहले भी हज़ारों बच्चों की जानें जा चुकी हैं। यही नहीं, खास बात यह है कि ये बीमारी सिर्फ बच्चों को ही नहीं बल्कि वयस्कों और बुजुर्गों को भी प्रभावित कर सकती है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि क्या है चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस के लक्षण। दोस्तों, चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस के लक्षणों को पहचानना आसान नहीं है क्योंकि ये वायरस दिमाग के जिस हिस्से को प्रभावित करता है इसके अनुसार अलग-अलग लक्षण दिखाई देते हैं। मगर ज़्यादातर मामलों में कुछ सामान्य लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे पहला है सिर चकराना, दूसरा है सिर में लगातार हल्का या तेज़ दर्द होना, तीसरा है अचानक बुखार आना और ठीक ना होना, चौथा लक्षण है दोस्तों पूरे शरीर में दर्द होना और पांचवा लक्षण है जी मचलाना और उल्टी होना।
छठा लक्षण है बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस होना और नींद ना आना। सातवां है दोस्तों, चेतना खो जाना और बेहोश हो जाना। आठवां लक्षण है आंखों के आगे अंधेरा छा जाना। नौवां लक्षण है सुनने में परेशानी होना। दसवां है दिमाग का ठीक से काम ना करना और उल्टी सीधी बातें करना या हरकतें करना। ग्यारहवां लक्षण है दोस्तों, पीठ में तेज़ दर्द और कमजोरी होना। बारहवां है चलने में परेशानी होना या लकवा जैसे लक्षण दिखना। तेरहवां लक्षण है शरीर में करंट जैसे झटके लगना और धुंधला दिखाई देना। और चौदहवां लक्षण है दोस्तों, बेहोश हो जाना या अचानक गिर जाना। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि बच्चों को ही क्यों शिकार बना रहा है ये चमकी बुखार। जी हाँ, बिहार में जिन बच्चों को चमकी बुखार शिकार बना रहा है उनमें से ज़्यादातर बच्चे गरीब परिवारों में से हैं और कुपोषण का शिकार हैं। खाने की उचित व्यवस्था न हो पाने के कारण ये बच्चे शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं और इनका इम्यून सिस्टम भी बहुत कमज़ोर है। ऐसे में वायरस के प्रभाव के कारण इन बच्चों का ब्लड शुगर बहुत जल्दी ही गिर गया। आइए अब जानते हैं कि कैसे फैलता है चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस। इंसेफ्लाइटिस एक संक्रामक बीमारी है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैल सकती है। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि अगर व्यक्ति के इस बीमारी के संक्रमित हो जाने के बाद उसके मल मूत्र, थूक, छींक आदि के संपर्क में आने से दूसरे व्यक्ति में भी इंसेफ्लाइटिस के वायरस पहुंच सकते हैं। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि कैसे बच सकते हैं चमकी बुखार या इंसेफ्लाइटिस से। दोस्तों एक्सपर्ट्स के मुताबिक इंसेफ्लाइटिस से बचाव के लिए इन बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें सबसे पहला है इंसेफ्लाइटिस का ही एक रूप है जापानी बुखार, जो मच्छरों के कारण फैलता है, इसलिए अपने आसपास साफ सफाई रखें और मच्छरों को न पनपने दें। दूसरा है बच्चों को रात में अच्छी तरह खाना खिलाकर ही सुलाएं। तीसरा है दोस्तों, खाना पौष्टिक और ठोस होना चाहिए। चौथा है पर्याप्त पानी पीना बहुत ज़रूरी है। गर्मी और उमस के मौसम में प्यासे ना रहें। डिहाइड्रेशन के कारण भी ब्लड शुगर तेज़ी से घटता है। पांचवा उपाय है फलों और सब्जियों को अच्छी तरह धोकर खाएं। छठा है दोस्तों, बुखार आने पर खुद से दवा खाने के बजाय तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। और सातवां उपाय है, अगर आपके आसपास इंसेफ्लाइटिस के मामले बढ़े हैं तो मुंह पर मास्क लगाकर ही घर से बाहर निकलें। तो ये था दोस्तों चमकी बुखार क्या है, उसके प्रमुख लक्षण और कारण के विषय में जानकारी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी अपने अगले वीडियो में।